कि कांग्रेस पार्टी नए लोगों को, नए आइडियाज़ को हर्डल करती है। मैंने कांग्रेस पार्टी ज्वाइन करी जब उनके बयालीस सांसद थे, पर मैंने सोचा देश की सबसे पुरानी पार्टी में नए लोगों की, नए आइडियाज़ की, एस्पिरेशनल India को, India के लोग के महत्वाकांक्षा को समझने की ताकत होगी। तो मैं आपको उदाहरण देता हूँ। कांग्रेस पार्टी का मेनिफेस्टो पिछले तीस साल से एक ही आदमी बना रहा है। अगर उस आदमी के आइडिया में दम होता तो कांग्रेस पार्टी बयालीस और बावन पे थोड़ी आती। कांग्रेस पार्टी जब मैं कॉलेज में पढ़ता था, जब भी वही आदमी कांग्रेस पार्टी का प्रवक्ता के रूप में टीवी पर डिफेंड करता था, आज भी वो कम्युनिकेशन का प्रभारी बना हुआ, वो PA है। भूतपूर्व केंद्रीय मंत्रियों के पीए आज कांग्रेस चला रहे हैं, जिन्होंने कभी क्लास के मॉनिटर का चुनाव नहीं लड़ा है। क्लास के मॉनिटर का चुनाव कैसे लड़ते हैं उन पीएस को नहीं पता है। जो टिकट दे रहे हैं कांग्रेस पार्टी की ओर से लोकसभा के, उनको अगर आप पूछो कि Uttar Pradesh और बिहार के अलग राज्य है तो कंफ्यूज हो जाएंगे वो। अगर आप उनको बोलो कि जालोर सिरोही कहाँ है तो वो कहेंगे कि शायद मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ में होगा। ये उनका ज्ञान है, ये कांग्रेस पार्टी चला रहे हैं। तो कांग्रेस पार्टी का ग्राउंड कनेक्ट टूट चुका है। कार्यकर्ताओं के जो, जो इश्यूज हैं कांग्रेस पार्टी नहीं समझ पा रही है, मतदाताओं के जो इश्यूज है कांग्रेस पार्टी नहीं समझ पा रही है। और तीन कारण तो मैंने बताया, मैं सुबह शाम वेल्थ क्रिएटर्स को गाली नहीं दे सकता, मेरे में उतनी ताकत नहीं है, मैं सनातन के विरोध के नारे नहीं लगा सकता, और मैं भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा में नहीं जाने वाले पापियों के साथ एक क्षण भी खड़ा नहीं हो सकता।
जयराम रमेश ने श्यामा प्रसाद मुखर्जी पे आरोप लगाया है कि वो मुस्लिम लीग के साथ जुड़े हैं और आज नहीं पर।
यही तो है, यही तो इन्हीं लोगों के बारे में तो मैं बोल रहा हूं जो मॉनिटर का चुनाव नहीं लड़ा इस व्यक्ति ने जिसका आपने नाम लिया। मॉनिटर का पिछले पाँच, चार पांच बार से राज्यसभा में, उनको कांग्रेस पार्टी से इस व्यक्ति को कोई मतलब नहीं है, इनको अपनी राज्यसभा की सीट सुरक्षित करनी है। और अखबारों में दो तीन प्रेस के जो जर्नलिस्ट है उनको फोन कर कुरा के अपने छपवाना है, बाकी इनका आइडियोलॉजिकली कोई कमिटमेंट नहीं है। ना इनको पता है कि जमीनी महत्वाकांक्षा क्या है, लोग क्या चाहते हैं, लोग क्या सुनना चाहते हैं। कल मैनिफेस्टो दूसरे एक दूसरा आदमी है, ये एक तो मैंने बताया, दूसरा आदमी जो मैनिफेस्टो जिसने बनाया, अगर उसके आइडिया में दम होता तो ब-, बयालीस पे आती क्या? वही न्यूनतम N Y A Y scheme. अरे भाई, एक ही स्कीम को बार-बार नए पैकेज में करने से देश के लोग उसको नहीं खरीद सकते हैं।
ये Congress पार्टी को समझना पड़ेगा। आपको समझ ही नहीं आ रहा है कि देश किस तरफ जा रहा है, वही आप उसी पुराने ढर्रे पे चल रहे हो। अब देश का मिजाज, देश का मूड, देश की महत्वाकांक्षाएं, यंग India की महत्वाकांक्षाएं, हमारी मातृशक्ति की महत्वाकांक्षाएं, सोच Congress पार्टी को समझ नहीं आ रही है। वो सोच रहे हैं कि हम जिस तरह पिछले 40 साल से जो जिस तरह की राजनीति करते थे वैसे।